jayamangal athhagatha. जिस मुनीन्द्र ने सदृश हथियारों को धारण किए हुए सहस्त्र भुजा वाले Girimekhala नामक हाथी पर चढ़े हुए अत्यंत भयानक सेना सहित Māra को अपने दान आदि के बल से जीत लिया, उन भगवान Buddha के प्रताप से तेरा कल्याण हो। जिन मुनीन्द्र ने Māra के अतिरिक्त सारी रात संग्राम करने वाले घोर दुर्दर्श और कठिन हृदय वाले Āḷavaka नामक यक्ष को शांति और संयम के बल से जीत लिया, उन भगवान Buddha के प्रताप से तेरा कल्याण हो। जिन मुनीन्द्र ने दावाग्नि चक्र और विद्युत जैसे अत्यंत मदोन्मत्त Nāḷāgiri नामक हाथी को मैत्री रूपी जल की वर्षा करके जीत लिया, उन भगवान Buddha के प्रताप से तेरा कल्याण हो। जिन मुनीन्द्र ने हाथ में अत्यंत भयानक तलवार उठाकर योजन तक दौड़ने वाले उंगलीमाल को अपनी ऋद्धि के बल से जीत लिया, उन भगवान Buddha के प्रताप से तेरा कल्याण हो। जिन मुनीन्द्र ने पेट पर लकड़ी बांधकर जनता के मध्य गर्भिणी की तरह होकर आचरण करने वाली Ciñcā के अपशब्दों को अपने शांत और सौम्य बल से जीत लिया, उन भगवान Buddha के प्रताप से तेरा कल्याण हो। जिन मुनीन्द्र ने सत्य को छोड़े हुए असत्यवाद के पोषक, अभिमानी, वाद विवाद परायण और अहंकार से अत्यंत अंधे हुए सच्चक नामक परिव्राजक को प्रज्ञा प्रदीप जलाकर जीत लिया, उन भगवान Buddha के प्रताप से तेरा कल्याण हो। जिन मुनीन्द्र ने विविध महारिद्धि संपन्न नंदोपनद नाम वाले भुजंग को अपने पुत्र महामौदगल्यायन थेर द्वारा अपनी ऋद्धि शक्ति और उपदेश के बल से जीत लिया, उन भगवान Buddha के प्रताप से तेरा कल्याण हो। जिन मुनीन्द्र ने भयानक मिथ्या दृष्टि रूपी सांप के डसे विशुद्ध ज्योति और ऋद्धि शक्ति संपन्न बक नामक ब्रह्मा को ज्ञान रूपी औषधि देकर जीत लिया, उन भगवान Buddha के प्रताप से तेरा कल्याण हो। जो कोई पाठक Buddha की इस आठ जयमंगल गाथाओं को निरालस भाव से प्रतिदिन पाठ करता है, वह बुद्धिमान व्यक्ति नाना प्रकार के उपद्रवों से मुक्त होकर निर्वाण को प्राप्त कर लेता है।